असदुद्दीन ओवैसी वो हमारे साथ जुड़ रहे हैं जो उत्तर प्रदेश के चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं और समय निकालकर हमारे साथ आए हैं। ओवैसी साहब, आपका स्वागत है, मेरी आवाज आपको मिल रही है? नमस्कार। ये जो कर्नाटक में हिजाब को लेकर के जो भी विवाद हुआ इतना बड़ा बन गया कि तीन दिन तक पूरे स्टेट के स्कूल कॉलेज बंद करने पड़े, कहीं पत्थर चल गए, कहीं कुछ हो गया। इस, इस पूरे कंट्रोवर्सी को आप कैसे देखते हैं?
नहीं, देखिए, ये कंट्रोवर्सी पैदा की गई कर्नाटका में जो बीजेपी की सरकार है वो उसके ज़िम्मेदार है। और मेरा मानना यह है कि उनका जो नोटिफिकेशन उन्होंने जारी किया वो भारत के संविधान के आर्टिकल 14, 19, 21 का ग्रेव वायलेशन है। तो ये बिल्कुल गलत है जो उन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया।
सर, नोटिफिकेशन मेरे, आ, मैंने शायद अगर ठीक देखा हो तो नोटिफिकेशन तो इतना ही कहता है कि हर इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूशन जो है, आ, वो उसके, वो एक ड्रेस कोड लागू करेगा आ, और वो जो भी डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन के अंदर उनका आता है और उसके कुछ पैरामीटर्स दिए गए हैं, तो कोई, कोई भी स्कूल कॉलेज हो वो एक ड्रेस कोड तो लागू करता ही है।
नहीं नहीं, ड्रेस कोड आप लागू कर रहे हैं, मगर क्या संविधान सस्पेंड हो जाता है? क्या संविधान, अ, स्कूल में जाने से, कॉलेज में सस्पेंड हो जाता है? ड्रेस कोड में देखिए कहा गया कि equality, integrity and does not hinder public order. अब आप इक्वालिटी की बात कर रहे हैं तो इक्वालिटी तो सब्सटैंटिव इक्वालिटी है। अगर मेरे हिजाब और निकाब पहनने से किसी को हार्म तो नहीं हो रहा है ना। फ़र्ज़ करिए अगर मैं रोड ब्लॉक कर देता हूँ, बोलूँगा नहीं मेरा राइट टू प्रोटेस्ट है, तो उससे तो सबको तकलीफ हो रही है। मेरे हिजाब, मेरी, मेरी लड़की के हिजाब और निकाब पहनने से किसी को हार्म तो नहीं हो रहा है। तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि ये आर्टिकल 21, आर्टिकल 14 और आर्टिकल 19 का ग्रेव वायलेशन है और, अ, ये गलत ऑर्डर उन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया कर्नाटका की सु-, हा-, सरकार, बीजेपी की सरकार ने।
सर, मैंने तो आपका, आपकी एक स्पीच पे सुना, आपने या इंटरव्यू में शायद आपने कहीं पर केरला हाई कोर्ट के एक जजमेंट को कोट किया था कि वहां पर उन्होंने इजाजत दी थी। उसी केरला हाई कोर्ट ने लेकिन, उसी केरला हाई कोर्ट ने लेकिन दो, 2018 में दो बच्चियां प्राइवेट स्कूल में पढ़ने वाली, उन्होंने इजाजत मांगी हेड स्कार्फ पहनकर और फुल स्लीव्स की कमीज पहनकर जाने की, तो इनकार कर दिया गया और कहा गया कि उस, उस इंस्टीट्यूशन का जो राइट है वो लार्जर राइट है आपके राइट से, कि वो नियम बना सकता है कि वो इंस्टीट्यूट कैसे चलाएगा।
हाँ बिल्कुल, हम्म, मैं आपको कह रहा हूँ जो केरला हाई कोर्ट का जजमेंट है, उन्होंने कहा कि scarf is protected under article 25(1। अब वो जो आप जजमेंट का हवाला दे रहे हैं मुझे नहीं मालूम, मुझे, मैं पढ़कर आपको जवाब दे सकता हूँ, मगर सुप्रीम कोर्ट में, अ, केरला हाई कोर्ट ने ये कहा कि स्कार्फ जो है वो एक एसेंशियल प्रैक्टिस में आता है और उससे हटकर एक आप, अ, जो वायलेशन सरकार कर रही है कर्नाटका में, वो तो आप राइट टू लाइफ का वायलेशन कर रहे हैं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का वायलेशन कर रहे हैं, और उ-, वो पहनने से किसी को तकलीफ हो रही है क्या, किसी को नुकसान हो रहा है, मुझे बताइए।
तो इस, देखिए इसमें राइट टू लाइफ का हनन कैसे हो गया सर?
और सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है पुट्टुस्वामी का, हाँ बिल्कुल, आप, आप डिक्टेट नहीं कर सकते ना मुझे कि मैं अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारूं। मैं, मैं, मैं ये चाहूँगा कि मे-, मेरी, मेरी बेटी हो या मेरी जो भी लड़की हो, वो, वो हिजाब निकाब पहनना चाहती है, तो आप कैसे उसको, आ, उसकी लाइफ लीड करने का आप इंटरफेयर करेंगे? सुप्रीम कोर्ट के पुट्टस्वामी जजमेंट यही तो बात कही गई कि आप किसी को फोर्स नहीं कर सकते कि क्या खाए और क्या पहने।
सर मैं आप, आप, आपके सामने कोट कर रहा हूं, आप तो खुद बहुत बड़े वकील हैं, वो 2018 की जजमेंट थोड़ा सा मुझे 30 सेकंड सुनिएगा। The court concluded that petitioners can not seek the imposition of their individual rights as against the larger right of the institution. It is for the institution to decide whether the petitioners can be permitted to attend the classes with the headscarf and full sleeve shirt. 2018.
अच्छा, तो आप वो बोल रहे हैं तो सुनिए अब आप, अब आप ये सुन लीजिए कि एक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है जो केरला हाई कोर्ट के ऊपर आता है, NALSA versus Union of India 2014, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि clothing is a form of expression under article 19(1। अब इसके बारे में क्या बोलेंगे आप? अरे ये, यही तो हम आपको बता रहे हैं ना सर कि इसमें सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट्स है, एक नहीं तीन तीन चार चार जजमेंट्स है सुप्रीम कोर्ट के, और अगर आप जो जजमेंट का हवाला दे रहे हैं उसको तो अपील करनी चाहिए सुप्रीम कोर्ट में,
अब ये तो मुझे नहीं पता उसके बाद क्या हुआ, वो वो जो, जो भी, जो भी उस बेंच के, जो भी बेंच थी उसने ये ऑर्डर निकाला था।
अपील करनी चाहिए थी उन लोगों को।
बहरहाल सर, एक सवाल ये है कि हम इसको इतना बड़ा मुद्दा क्यों बना रहे हैं? मुद्दा ये तो नहीं है कि पूरे देश में बुर्का हिजाब कोई पहन रहा है तो पाबंदी है। वो जो बच्चियां गई हैं वो भी स्कूल तक जब आती हैं और कॉलेज तक जब तक आती हैं वो कुछ भी पहने उसमें कोई एतराज नहीं है। केवल और केवल क्लासरूम में क्या पहना जाए इतना सा मुद्दा है, केवल इतना। तो सवाल केवल यह है कि वो राइट क्या उस इंस्टीट्यूट को नहीं है।
देखिए, पहली बात तो यह है कि वो लड़कियां हिजाब पहनकर स्कूल को जा रही थी, ऐसा नहीं है कि अचानक जैसा अब ये सोशल मीडिया में चल रहा है कि शॉल दिए गए उनको, जो भी दिया नहीं दिया पहन के जा रहे थे शॉल, वो ये लड़कियां बाज़ाब्ता हिजाब पहनकर अपने स्कूल को जा रही थी। दूसरी बात आपको समझने की ज़रूरत है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का, फंडामेंटल राइट्स का इससे रास्त ताल्लुक़ है। अगर आप किसी को डिनाई करेंगे तो संविधान के फंडामेंटल राइट्स को डिनाई करना ये कोई सरकार नहीं कर सकती है सर, ये बेसिक स्ट्रक्चर का हिस्सा है। अब ये इतना बड़ा क्यों हुआ वो तो आपको बीजेपी की सरकार को पूछना है, कितनी नफरत क्यों पैदा कर दी उन्होंने, ये तो आप पैदा कर रहे हैं। आ, आप इसके पीछे हिजाब और निकाब से ज़्यादा एक नफरत की किस राजनीति हो रही है। क्यों नफरत हो रही है भाई? क्यों नफरत पैदा कर रहे हैं? इतना रेडिकलाइज क्यों हो रहे हैं लोग जो उसको अपोज कर रहे हैं? ये रेडिकलाइजेशन किसने किया?
नहीं, वो तो काउंटर पूछते हैं कि अभी जैसे अभी आपने उस स्कूल का जिक्र किया उडुपी के, उस, उस स्कूल की डेवलपमेंट कमेटी के सदस्य हैं, वो अभी आपसे 10 मिनट पहले हमारे साथ थे, उनसे मैंने सीधे सीधे पूछा, ये बताइए कि बच्चे पहले से क्या पहन के आ रहे थे? उन्होंने कहा नहीं, ये नहीं पहन के आ रहे थे और हमारे यहाँ जो नॉर्म्स हैं वो 2004 के बने हुए हैं, फॉलो हो रहे हैं तब से। 31 दिसंबर, गुजरी 31 दिसंबर से अचानक ये लड़कियां जो हैं हिजाब पहनकर आने लगी और तब हमने इनको रोका, पहले नहीं पहनती थी।
अगर सर वो झूठ बोल रहे हैं, आप जो उसमें से दो लड़कियां कर्नाटका हाई कोर्ट में पिटिशनर हैं, उन्होंने उसमें उस बात को कहा है। और मेरी एक बात समझ में नहीं आ रही कि आप क्या संविधान के फंडामेंटल राइट्स से महरूम कर देंगे किसी को? आप होते कौन है भाई? अगर कोई कॉलेज जाता है, कोई स्कूल जाता है, तो क्या संविधान सस्पेंड हो जाता है? संविधान तो एक, एक जीवित किताब है ना, वो आप, आप कैसे छीन सकते हो उनसे? आप उन लड़कियों ने उस नोटिफिकेशन के खिलाफ आ, जो आ, उन्होंने इशू किया था अंडर सेक्शन 133 सबसेक्शन 2, उसके खिलाफ चैलेंज किया कर्नाटका हाई कोर्ट में।
जी,
तो ये गलत कह रहे हैं आपको वो।
चलें, ये बातें जो हैं तो डिटेल्स वाली बातें हैं, इंफॉर्मेशन की तो कोर्ट में डिसाइड होगी और मैं कानून में की बातों पे तो आपसे नहीं जीत सकता। लेकिन अभी आपने रेडिकलाइजेशन शब्द का इस्तेमाल किया, एक, एक मुस्लिम महिला भी हमारे साथ थी एडवोकेट, उन्होंने बोला जब से ट्रिपल तलाक का कानून आया है तब से खास तौर पर मुस्लिम महिलाओं को कैसे रहना है, क्या पहनना है, ये कोई और नहीं बल्कि मुस्लिम समुदाय अंदर से खुद बता रहा है।
तो ये बताइए कि असदुद्दीन ओवैसी पर जो लोग गाली, जो गोलियां चलाए वो रेडिकलाइज नहीं है? और अगर एक मुस्लिम महिला अगर निकाब और हिजाब पहनती है और पढ़ना चाहती है, क्या पढ़ना चाहती है, कॉलेज जाना चाहती है, वो रेडिकलाइजेशन है। और जो उन लोगों को शॉल बांट रहा है जो कभी शॉल नहीं पहने, कौन है वो लोग? जो एक बच्ची को घेर लेते हैं वो रेडिकलाइज नहीं हुए? जो अपना असाइनमेंट सबमिट करना चाह रही थी, क्या बात कर रहे हैं लोग? रेडिकलाइज कौन हो रहे हैं, देख नहीं रहे हैं लोगों को।
लेकिन सवाल यह है कि जो, जो लोग कर्नाटक के अंदर वो गमछा डाल करके, वो अपने गले में डाल करके सैफरन कलर का, सैफरन कलर की टोपी पहन करके आ रहे हैं, उनका कहना है कि फिर ये हमारी भी फ्रीडम है, हमारी भी फ्रीडम रिलीजियस फ्रीडम है, हम भी ऐसे जाएंगे, हमें भी ना रोके कोई।
बिल्कुल, अगर आपके रिलीजन का एसेंशियल फीचर है तो आप करिए। क्या आप इन बच्चों की तरह आ, उसी तरह का लिबास पहन कर आ रहे थे पहले? आप नहीं पहन कर आ रहे थे आप? अगर कोई, देखिए, अगर कोई लड़की हिजाब पहन रही है तो उनको क्या नुकसान हो रहा है उससे, मुझे बताइए।
आपको क्या नुकसान हो रहा है, मुझे क्या नुकसान हो रहा है? और एक बात सुनिए सर, आपको बता रहा हूं कि फीफा ने फुटबॉल वर्ल्ड कप जो होल्ड करते हैं महिलाओं का, उन्होंने कहा कि अब आप हिजाब पहनकर फुटबॉल वर्ल्ड कप में खेल सकती हैं, बैडमिंटन टूर्नामेंट्स में आप हिजाब पहन के बैडमिंटन खेल सकती हैं।
जी।
इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन कहता है कि हिजाब पहन के महिला बास्केटबॉल खेल सकती है। यमन की एक लड़की को जिसका नाम कामरान तवक्कल है, उसको नोबेल पीस प्राइज मिला, हिजाब पहनती है वो। देश के प्रधानमंत्री सहारनपुर में बोले कि मुस्लिम महिलाओं के लिए ट्रिपल तलाक निकाला, तो भाई तो पढ़ना चाह रही है ना ये लोग, तो देश के प्रधानमंत्री क्यों नहीं पढ़ने, क्यों पढ़ने से रोक रहे हैं उन लोगों को?
मैं आता हूं उस पर आता हूं, लेकिन अभी जैसे मैं प्रधानमंत्री की बात करूंगा सर, आपने उनके ऊपर बोला, उन्होंने काफी कुछ बोला, उसकी उस पर मैं आता हूं।
प्रधानमंत्री क्यों नहीं बोलते इसके ऊपर?
अभी आपने फीफा का उदाहरण दिया, आपने और जगहों का उदाहरण दिया। फ्रांस में स्कूल में हेड स्कार्फ पहनने पर मनाही है, फ्रांस के अंदर सोशल पब्लिक पब्लिक प्लेसेस पर स्कार्फ पहनने पर मनाही है।
कहां पे, कहां पे, कहां पे?
फ्रांस में, फ्रांस फ्रांस में अभी रिसेंटली फ्रांस में यह हुआ है कि कि, कि स्पोर्ट्स के अंदर हिजाब पहन हिजाब पहनकर आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते।
देखिए, सुनिए, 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 अगर फ्रांस कल के दिन महिलाओं का world cup, football world cup के लिए बिड करेगा तो पहले उसमें बिड में आउट हो जाएगा वो, क्योंकि फीफा के रूल को फॉलो करना पड़ेगा उनको। और फ्रांस का सरकार के बारे में मत पूछिए, आप फीफा के बारे में बोल रहा हूं, बोल रहा हूं। मेरे संविधान में, मेरे देश में ये मुझे फ्रीडम है और चॉइस ना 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 ना, अगर, अगर सुनिए, अगर कल फ्रांस अगर फुटबॉल वर्ल्ड कप के लिए बिड करेगा तो क्या वो बिड कर पाएगा?
नहीं नहीं सर, आप आप फीफा कोट करेंगे तो मैंने भी एक मैंने भी एक जगह कोट किया।
फीफा के रूल को तोड़ेगा वो? नहीं तोड़ पाएगा ना, नहीं रो, नहीं, नहीं, नहीं तोड़ पाएगा वो।
प्रधानमंत्री ने यह कहा कि दरअसल दिक्कत यह है कि जब मुस्लिम बच्चियां, मुस्लिम बेटियां जो हैं, उन्होंने मोदी की तारीफ करना शुरू कर दी, तब मुस्लिम समाज में बाकी लोगों को जो ठेकेदार बनते हैं उनको ये लगा कि अरे ये तो हमारी ही बेटियां जो हैं, बहनें जो हैं, मोदी मोदी कर रही हैं, और उन्होंने उनको बरगलाना शुरू किया, ये शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया। तो ये इल्जाम है उनका।
सबसे पहले सुन लीजिए सर, प्रधानमंत्री जो है ना सेलेक्टिव जबान खोलते हैं। जो प्रयागराज इलाहाबाद में धर्म संसद हुआ, वहां पर मुस्लिम महिलाओं के बारे में जो गंदगी बकी गई, उस पर प्रधानमंत्री कुछ नहीं बोलेंगे। जो हरिद्वार में हुआ, जो रायपुर में हुआ, प्रधानमंत्री कुछ नहीं बोलेंगे। कि ये वीडियोस है जो मुस्लिम महिलाओं के बारे में गंदगी बोली गई है, उस पर नहीं बोलेंगे प्रधानमंत्री। क्यों नहीं बोलेंगे प्रधानमंत्री भाई? प्रधानमंत्री कर्नाटका के बच्चों के बारे में बोलते हैं ठीक है तुम हिजाब पहनो और पढ़ो, तुम काबिल बनो, देश को मजबूत करो, तुम्हारा हिजाब, तुम्हारा निकाब, वो तुम्हारा रिलीजन का मामला है, वो तुम्हारा चॉइस है। हम 377 को निकाल दिए, 377 नहीं रहा, चॉइस एक फंडामेंटल राइट बन गया।
हिजाब का मामला आया है, मैं जो इस पर डिबेट सुन रहा हूं, देख रहा हूं, खासतौर पर सोशल मीडिया पर, लोग इसको शाहबानो मोमेंट बता रहे हैं कि ये वही शाहबानो मोमेंट बता रहे हैं कि उस वक्त जैसे राजीव गांधी की सरकार जो है वो मुस्लिम क्लर्जी के सामने झुक गई थी, ऐसा इस बार ना हो।
कौन सा? सर आप मेरे को बताइए, मेरे को एक बात बताइए, मेरी बेटी अगर हिजाब पहनती है, निकाब पहनती है, किसको तकलीफ किसको होना चाहिए? तकलीफ क्यों हो रही है आपको? क्या कुछ हार्म हो रहा है आपको? क्या देश के लिए खतरा है? सिक्योरिटी का इशू है? क्या कर रहे हैं सर? किस राह पे लेके जा रहे हैं देश को आप?
नहीं, कुछ लोगों का मानना है कि ये ग्रोइंग साइंस ऑफ रेडिकलाइजेशन है।
आपको इससे हाँ, हाँ,
These are these are growing signs of radicalisation.
अरे सर आप क्या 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 बकवास कर रहे हैं आपके सामने? जो लोग धर्म संसद में बकवास करते हो रेडिकलाइज नहीं है। जो जो लोग जो, जो लोग गोलियां चलाते हैं एमपी के ऊपर रेडिकलाइज नहीं है। जो लोग मॉब लिंचिंग करते हो रेडिकलाइज नहीं है। जो लोग सोशल मीडिया पे हर मुस्लिम महिला जो बीजेपी के खिलाफ लिखती है उसके खिलाफ क्या क्या लिखते हैं वो रेडिकलाइज नहीं है।
सर लेकिन उस बच्ची को भी तो कोई बताता होगा ना, बच्ची को तो नहीं मालूम होता होगा कि नकाब मेरे धर्म का हिस्सा है, और ऐसा भी नहीं कि हर बच्ची नकाब पहने घूम रही है।
क्या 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 बात कर रहे हैं आप? आप आप इस जमाने में किसी को फोर्स कर सकते हैं? आप किसी को फोर्स कर सकते हैं? आप नहीं फोर्स कर सकते किसी को आप। अगर आप देखिए, चॉइस जो है ना, चॉइस फ्रीडम है। तो अगर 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 कल कोई नहीं पहनता है तो मैं क्या फोर्स कर रहा हूं किसी को कि पहनो तुम? नहीं कर रहा हूं मैं। आप मैं, मैंने अपनी आंखों से देखा कि आसाम की जो पहली महिला चीफ मिनिस्टर थी और राज्यसभा में आती थी तो हिजाब पहन के आती थी, सर पे ओढ़ के आती थी। तो आज जो आज आज वेस्टर्न यूपी में जो जो महिलाएं घूंघट पहनकर गई वो क्या बोलेंगे उनको आप? उनको कुछ नहीं बोलेंगे आप।
तो सर मैं उसका हिमायत तो नहीं कर सकता। मैं आप कह रहे हैं कि मैं, नहीं, आप कह रहे हैं मैं घूंघट की हिमायत करूं, मैं क्यों, मैं सख्त खिलाफ हूं।
उसको क्या बोलेंगे आप? अरे फिर क्या बात नहीं, नहीं आप नहीं आप मैं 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 सु, सुनिए, मैं जो लोग मुस्लिम महिलाओं के हिजाब और निकाब पहनने को रेडिकलाइजेशन कहते हैं वो भारत के दुश्मन हैं, वो भारत के दुश्मन है वो लोग।
क्यों सख्त खिलाफ हूं?
उनको रेडिकलाइजेशन के आर के माने नहीं आते उन लोगों को। ये नफरत है, ये नफरत है, ये हेट की आइडियोलॉजी है। आपको समझने की जरूरत है। बुरखा नकाब एक बहाना है, असल नफरत है और कुछ नहीं है।
जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका असद ओवैसी साहब।
चलिए सर, इजाजत दीजिए सर, मुझे एक और प्रोग्राम पे जाने का है सर, प्लीज।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।